Hello students, so आज के इस वीडियो में हम जो adjective का हमारा topic चल रहा था पिछले तीन वीडियो से, वो हम continue करेंगे और इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि correct use, मतलब कि कहां पर हमें adjectives जो हैं वो सही तरीके से use करने हैं, sentences में क्या rules होते हैं, उनको use करने का वो हम properly इस वीडियो के देखेंगे क्योंकि exams में जब errors detection वाले questions आते हैं, उसके अंदर इनका use जो है वो गलत तरीके से किया गया होता है, जो कि हमें find out करना होता है, तो इस वीडियो से हमें यही help मिलेगी कि अगर exam में, competitive exams जितने भी आप prepare कर रहे हैं, उनमें अगर ऐसा कोई question आता है, तो आप easily attempt कर सबकें, इसमें हम कुछ rules देखेंगे, जो adjective से related है, कि उन्हें कहां कहां हमें use करना है, rule number one क्या है, कि positive degree of adjective adverb comes in between as, as and so as, अब जो positive degree है, पिछले वीडियो में हमने देखा था, तीनो degrees के बारे में बात की थी, positive, comparative and superlative, तो positive degree जो होती है, adjective या adverb की, वो हमेशा आएगी as, is as, और so, और as के बीच में, अब किस तरीके से वो आएगी, हम example में देखते है, he is as good as his brother, तो यहां पर जो हमने good है, वो एक positive degree है, adjective की, तो इसी लिए उसको हमने as और as के बीच में पुटके है, तो he is as good as his brother, क्योंकि हम यहां पर compare कर रहे हैं, कि वो अपने brother जितना ही अच् मतलब कि वो इतना ज़ादा तेज भागा, जितना उससे भागा गया, तो यहां पर भी हमने as fast as use किया है, first rule हमें समझ में आ गया है कि positive degree of adjective adverb होता है, तो वो as, as और so as के बीच में use होता है, rule number two क्या है, अगर adjective plus er then indicates the presence of a comparative degree, अगर ये वाला मतलब की manner वहाँ पर follow किया हुआ है, इस तरीके से अगर हमारा sentence के अंदर है, जैसे की adjective हम देखने है, adjective क्या है यहाँ पर, better और last में आ रहा है er, तो इसके बाद हम हमेशा then put करेंगे, ये हमें क्या बताता है, जब हम comparative degree use कर रहे हैं, उसका presence बताता है, और ज adjective है और उसका last में er है, तो उसके बाद हमें then use करना है, जैसे की then may or may not come after a comparative degree, अब ये जो then का ही एक और rule यहाँ पर बताया गया है, कि हो सकता है, वो then जो है, वो comparative degree के बाद में आ भी सकता है, और नहीं भी आ सकता है, ये ज़रूरी नहीं है, पर ये एक rule है कि अगर adjective और er है तो उसके बाद हम then use करेंगे, जो कि हमें comparative degree का presence बताता है, क्योंकि हम किसी के साथ भी comparison करते हैं, तो हम बोलेंगे कि ये इससे ज़ादा अच्छा है, comparison में हम दो लोगों को treat करते हैं, इसलिए हम यहाँ पर then use कर रहे हैं, पर ये ज़रूरी नहीं है, हर बार ऐसा हो, जैसे example today I am feeling better, कि आज मैं अच्छा feel कर रहा हूँ, तो यहाँ पर भी हमने देखा कि जो adjective better है, इसमें er है, तो हमारा sentence यहाँ पर ही खतम हो गया, इसके बाद हमने than use नहीं कर रहा, so this is not compulsory कि ऐसा हो, rule number 3, the is used before a superlative degree, अब जो the है, वो कब use होता है, superlative degree से पहले use होता है, जिस तरीके से example में हम देखेंगे, he is the best player of the team, तो जो best है, good, better, best, best जो होती है, superlative degree होती है, तो इससे पहले हमने use किया the, तो हमेशा याद रखें कि superlative degree से पहले हम the use करेंगे, moving to the next rule, when is chosen, out of two, we use a comparative degree preceded by the and followed by off, अब यह जो rule है, यह हमें क्या बता रहा है, कि जब कभी भी हमें दो चीजों के बीच में choose करना है, तो हम क्या करेंगे, जो comparative degree है, उससे पहले the लगाएंगे, और उसके बाद लगाएंगे off, यह clear है, example में देखते है, she is the best of two sisters, अब इस तरीके का question जो है, वो एक्जाम में आ सकता है, अब आपको इसके अंदर find करना है, कि क्या गलती है, गलती यहाँ पर यह है, कि हमने rule देखा, कि अगर comparative degree, दो के बीच में choose करना था, मतलब two है, तो हम comparative degree से पहले दी लगाएंगे, और उसके बाद off लगाएंगे, तो बेटर होती है, वो comparative degree होती है, जिसमें हम comparison करते हैं, clear, if one is chosen out of more than two or all, superlative degree is used, preceded by the and followed by of, पर अगर दो से ज्यादा लोगों के बीच में हमें choose करना है, तो हम पर comparative की जगे हम superlative use करेंगे, अगर इसी question के अंदर the best of three sisters, four sisters, कुछ होता, तो यह sentence correct होता, पर यहाँ पर हमें द के बीच में से चुनना था, इसलिए यहाँ पर comparative degree आएगी, और अगर हमें दो से जादा लोगों के बीच में चुनना है, तो वहाँ पर superlative degree आएगी, clear, यह बहुत छोटी mistakes होती हैं, जो के exams में पूछी जाती हैं, यह देखने के लिए कि जो हमारे basic concepts हैं grammar के, वो clear हैं या rule number five, when two qualities of a noun or a pronoun are compared with each other, अगर हम noun और pronoun की कोई भी दो qualities को एक दूसरे के साथ compare कर रहे हैं, more plus positive degree is used instead of a comparative degree, तो हम क्या करेंगे, more और उसके साथ जो positive degree है, उसका use करेंगे, comparative degree का वहाँ पे use नहीं करेंगे, क्योंकि उपर हमने देखा कि जब भी हम दो लोगों के बीच में comparison करते हैं, तो हम वापे comparative degree का use कर रहे थे, पर according to this, अगर हम noun or pronoun की कोई भी दो qualities का comparison कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ, तो हम use करेंगे more और उसके साथ हम use करेंगे positive degree, example देखें हम इसका कि किस तरीके से example होगा, he is wiser than intelligent, अब यहाँ पे आप देखो, कि यहाँ पे use हो रखी है comparative degree, और more का भी use नहीं है, तो यह जो sentence है, यह गलत है, इसका सही sentence बनेगा, क्योंकि हम यहाँ पे दो qualities के comparison कर रहे हैं, noun और pronoun की, यहाँ जो pronoun है he, इसकी हम दो qualities का comparison कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ, इसी लिए यहाँ पे more plus positive degree use होगी, ना कि comparative degree, और than, यह गलत हो जाएगा, तो सही क्या होगा, he is more wise than intelligent, this is the correct, क्योंकि यहाँ पे more use हुआ है, और उसके साथ positive degree use होई है, Moving to the next rule, rule number 6, if one is compared with all the others of the same variety, any other is used to exclude the former, अब इस rule में क्या है, इस rule में आपको ध्यान इस बात पे देना है, कि अगर कोई भी एक चीज को हम compare कर रहे हैं, उसी की, मतलब की species की, या उसी की जाती की, किसी भी चीज से, जो की other variety की है, मतलब, same तो है, जैसे अब हमने यहाँ पे example में metals की बात किया है, तो gold भी एक metal है, तो हमें अगर gold को exclude करना है, बाकी metals से, तो हम क्या करेंगे, any other use करेंगे, ताकि हम उसे अलग से बता सके, यही बात यहाँ पे समझाए गई है, rule number 6 में, कि अगर हम कोई एक चीज को compare कर रहे हैं, उसी variety की बाकी चीजों के साथ, तो हम any other use करेंगे, उसको exclude करने के लिए, clear, तो example देखता है, gold is more precious than any metal, जो gold है, वो बहुत जादा precious है, मतलब की बहुत जादा कीमती है, बाकी metals से, तो हमें यहाँ पे क्या बताया था, कि हमें any other use करना है, अगर हम एक को compare कर रहे हैं, उसी variety की बाकी चीजों से, तो यहाँ पे हमन any other use ने किया, इसका मतलब यह गलत हो गया, यहाँ पे हम use करेंगे, gold is more precious than any other metal, any other से क्या हो गया, जो gold है, हमने उसको exclude कर दिया, clear, तो this is the correct sentence, exam में इसी तरीके से questions आते हैं, उनमें यही गलतियां होती हैं, छोटी-छोटी, जो कि हमें नहीं पता होती, because यह जो rules हैं, हम seriously नह चान रखना है, और जितने ज़्यादा questions हो सकें, आपको इनके practice करने है, ताकि आप अराम से उस चीज़ को attempt कर पाऊ exam में, moving to the next rule, rule number 7, adjective that end in I, O, R, are followed by to and not then, अब वो adjectives, जिनके last में I, O, R आता है, उनके बाद हम हमेशा to लगाएंगे, then नहीं लगाएंगे, जैसे उपर हम हमने E, R, आ रहा था, उनके साथ क्या किया था, then लगाया था, पर ऐसा हमेशा हो, जरूरी नहीं है, यह जो adjective का rule है, इसके अंदर है, कि अगर end में I, O, R, आ रहा है, तो हम to का use करेंगे, ना कि then का, clear, superior, inferior, senior, junior, prior, anterior, posterior, इन सभी words में, last में आप देखो, कि I, O, R, आ रहा है, आ रहा है न, तो आप इसमें than का use नहीं करोगे, he is senior than me, no, this is the wrong sentence, हमें हापे use करना है, he is senior to me, clear, rule number seven, moving to the next rule, rule number eight, adjective like interior, exterior, ulterior, major, minor, empty, excellent, circular, extreme, chief, यह जितने भी मैंने यहाप एजेक्टिव लिखे हुए हैं, यह कभी भी comparative और superlative degree के अंदर use नहीं होंगे, आप यह सारे adjectives को लिख लीजे अच्छे से, या फिर आप snapshot ले लीजे इसका, कि यह जितने भी adjectives यहापे लिखे हुए हैं, यह कभी भी इनकी comparative और superlative degree के अंद यूज नहीं होंगे, this is more inferior to that, so यहाँ पर जो more inferior है, वो क्या है, इसकी comparative degree है, जो की गलत है, हमें यूज नहीं करनी है, इसलिए हम यूज करेंगे, this is inferior to that, this is the correct thing, exam में यही questions आते हैं, इसी तरीके से आते हैं, जिनकी गलतियां हमें find करनी होती है, और इन rules की मदद से हम easily, in tricks के मदद से हम बहुत असानी से यह सारी जुगलतियां है, वो find out कर सकते हैं, आपको जादा time नहीं लगेगा, अगर आपका concept clear है, इस चीज से related तो, next है, जैसे good deeds are more everlasting, तो हमने हापे everlasting के साथ more use किया है, that is comparative degree, again, तो हमें वो use नहीं करनी है, तो हम यहाँ से more उसको हटा देंगे और यह हो जाएगा, good deeds are everlasting, moving to the next rule, rule no.9, some adjectives are used in only positive and superlative degree and not in comparative degree, अब कुछ adjectives ऐसे होते हैं, जो कि केवल positive और superlative degree में use होते हैं, comparative degree में कभी भी use नहीं होते हैं, examples, positive degree यह top, superlative होते हैं, topmost, तो इनी दोनों degrees में use होते हैं, comparative degree में use नहीं होते हैं, northern, northernmost, southern, southernmost, तो इनका ध्यान रखना है हमें, कि यह हमेशा इसमें use होते हैं, इसी तरीके से हम eastern भी लिख सकते हैं, easternmost and western also westernmost, clear, rule no.10, adjective preferable is used in only comparative degree, अब जो preferable adjective होता है, यह कुछ exceptions हैं, जिनके base पे यह rules बने हुए होते हैं, जिनका हमें बहुत ज़ादा ध्यान रखना है, एक्जाम में अच्छा स्कूर करने के लिए, क्योंकि error detection पे 6 questions आते हैं, 6 questions बहुत ज़ादा होते हैं, इन्ही के basis पे जो fill in the blanks वाला जो part आता है, जिसके करीब 3-4 questions आते हैं, वो भी हम इन्ही सारे basic concepts से वहाँ पे use करके, इन्ही concepts को use करके हम वहाँ पे उन्हें लिख सकते ह अब जैसे यहाँ पे adjective preferable है, is used in only comparative degree, यह केवल comparative degree में use हो सकता है, हमें अगर यह बात नहीं पता और वहाँ पे अगर superlative में या positive degree में उसको use किया हुआ है, तो हमें error detect करना पड़ता हैं वहाँ पे, clear? preferable is followed by to and not than, अब यहाँ पे हमें बताया इसने कि preferable जो है, उसके बाद हमेशा to आएगा, than कभी भी नहीं आएगा, क्योंकि comparative degree में हमने उपर देखा था कि हम than use कर रहे थे comparison के लिए, पर preferable adjective के साथ to आएगा, than नहीं आएगा, या फिर हम more preferable इस तरीके से use कर सकते हैं, क्यो preferable and then to, तो this is the correct sentence formation, clear, moving to the next rule, rule number 11, if two adjectives are used for a single noun or pronoun and if both adjectives are connected by a conjunction, both the adjectives must be in same degree, अब यह क्या कहना चारे हैं कि अगर दो adjectives को हम एक ही noun या pronoun के लिए, या फिर जो दोनो adjectives हैं, वो किसी conjunctions है, conjunctions मतलब, जब हम दो चीज़ों को किसी एक word से जोडते हैं, उससे अगर वो जुड़े हुए हैं, तो जो दोनो adjectives हैं, वो same degree में होगे, वापिस से मैं एक बार repeat कर देती हूँ, कि अगर दो adjectives जो हैं, वो एक ही noun या pronoun के लिए use हो रहे हैं, और जो दोनो adjectives हैं, वो एक conjunction से connect हैं, एक conjunction से जुड़े हुए हैं, तो दोनो adjectives same degree के होंगे, अलग-अलग degrees के नहीं होंगे, ऐसा नहीं यूज़ कर सकते हैं, आपकी एक adjective हो वो positive का use करो, दूसरा superlative करो, नहीं, दोनो adjectives की जो degrees होंगी, वो same होंगी, example देखते हैं, गांदी जी was noblest and wiser of all the leaders, अब यहाँ पर देखो आप कि यह जो दोनो adjectives हैं, यह किसके लिए use हो रहे हैं, गांदी जी के लिए use हो रहे हैं, पर इसकी तो इन्होंने superlative degree यूज़ की है और इसकी comparative degree यूज़ की है, जो की गलत है, हमें दोनों के लिए same degree यूज़ करनी हैं, इसी लिए गांदी जी was the noblest and wisest of all the leaders यहां भी जो degrees हैं, वो दोनों की same होंगी, superlative degree दोनों के लिए use होई है, clear, तो इस तरीके से हम देख सकते हैं, moving to the next one, rule number 12, if the is used before an adjective, the adjective becomes a plural common noun, it will hence take a plural verb, अब rule number 12 क्या है, कि अगर the use कर रहे हैं, हम किसी भी adjective से पहले, तो जो adjective है, वो plural common noun में change हो जाता है, यह बात आपको याद रखनी है, इसी लिए वो plural verb ही लेगा, एक sentence के अंदर, अगर हम the use कर रहे हैं, किसी भी adjective से पहले, तो जो वो adjective है, वो plural common noun में change हो जाएगा, और इसी पहले उसके साथ जो verb use होगी, वो भी plural ही use होगी, example देखते हैं हम अपन, क्या है, rich, poor, needy, aged, blind, dead, meek, wicked, etc., अब यह जितने भी adjectives हैं, इनके पहले अगर हम the use कर रहे हैं, तो जो verb है, वो भी हम plural ही use करेंगे, और वो किस में बदल जाएगा adjective, plural common noun में बदल जाएगा, example, the rich, usually exploit the poor, तो यहाँ पर जो the rich है, उसका मतलब है rich people, और the poor है, उसका मतलब है poor people, तो यह जो adjective था, यह plural common noun में हाँ पर change हो गया है, plural common noun में हाँ पर change हो गया है, और यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ है, clear, next है, the honest are rewarded, अब यहाँ पर जो the honest है, मतलब honest people, तो यह plural common noun में चेंज हो गया है, इसलिए जो हमने verb यूज़ किया है यहाँ पे वो भी plural verb ही यूज़ किया है Sorted, next rule देखते है Rule number 13, if adjective of size, color, age, etc. comes together in a sentence, they should be used in the following order अब एक ही sentence के अंदर कई सारे adjective यूज़ हो रहे हैं जो कि कोई size के बारे में qualify कर रहा है, कोई color, कोई age, shape, origin, material, purpose तो उसके लिए एक order होता है, और वो order होता है, पहले opinion आएगा, then size आएगा, then age आएगी, then shape आएगा, then color, then origin, then material, and then purpose तो यह जो order है, आपको यह follow करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 तो अब इस example के अंदर हम देखते हैं, क्योंकि यह सारे adjectives जो है, वो इस example के अंदर use के गए हैं, तो हम इनका order देखते हैं I bought beautiful, tiny, heart-shaped, purple, American, diamond, wedding ring तो यहाँ पर जो beautiful है, this is the opinion, कि वो चेज सुन्दर है tiny is the size, heart-shaped is the shape, यहाँ पर age की बात नहीं होई है, तो हमने उसे skip कर दिया color, American is the origin, material is diamond, and wedding is the purpose तो हमने यह वाला order जो है, वो यहाँ पर clearly follow किया, ठेक है, समझ में आगया यह वाला order कैसे follow करना है तो इसे हम याद किस तरीके से रख सकते हैं, इसे हम याद रखेंगे, O-S-A-S-C-O-M-P O-S-E-S-C-O-M-P, origin, size, age, shape, color, sorry, opinion, size, age, shape, color, origin, material, and purpose clear, moving to the next one इसके examples यहाँ पर मैंने आपको लिखे हुए हैं कि opinion किस तरीके के हो सकते हैं, size, age, shape, इन सभी के examples हैं like beautiful, size में big, small, tiny, shape में round, oval, heart, shaped, etc. तो यह सारे examples हैं यहाँ पर अब एक note है हाँ पर जो कि हमें ध्यान रखना है कि tall, dark, and handsome, or fair, and beautiful are such common examples that have opinion after color अब यह जो adjectives हैं, tall, dark, handsome, fair, beautiful यह किसके examples हैं? यह opinion के examples हैं क्योंकि color के तो हैं यह बट इसके साथ यह opinion में भी use हो सकते हैं तो आपको sentence के according देखना है कि वहाँ पर वो opinion दिया गया है यह वो color mention किया गया है Fine, moving to the next rule, rule number 14 Two comparative and two superlative degrees never come together दो comparative और दो superlative degrees कभी भी एक साथ नहीं आएंगी He is the most cleverest of all the officer No, comparative और superlative degrees जो है दो वो कभी भी साथ में नहीं आती हैं तो जो यहाँ पर more और better है यह दोनों ही comparative degree हैं यह दोनों एक साथ नहीं आ सकते हैं यहाँ पर इसका सही होगा ले sentence गलत हो जाता है and this is better than that यह जो sentence formation होगा यह ठीक होगा इसी तरीके से most cleverest में भी क्या है दोनों यूज किये गए हैं superlative degrees तो यह दोनों गलत हैं सही होगा He is the cleverest of all the officers Fine दो एक साथ नहीं यूज कर सकते हैं Most भी उज कर रहे हो, cleverest भी उज कर रहे हो नहीं गलत है Rule number 15 क्या है If different preposition are needed with different adjectives suitable prepositions must be used with each of them अब इसके अंदर इन्होंने क्या बोला है इन्होंने सिर्फ एत्ती simple सी बात बोली है कि अलग-अलग prepositions अगर चाहिए हमें अलग-अलग adjectives के साथ तो suitable prepositions हम उनके साथ use करेंगे जैसे की ये दोनों यहाँ पे क्या है? adjectives है अब इनके साथ हमें क्या preposition जोटना है? इसमें इसने क्या लगा है? He is senior and more experienced than you ये गलत हो जाता है हमें proper prepositions इनके साथ use करने हैं जैसे की He is senior to not seniors senior to and more experienced than you तो हमने एक जगे to और एक जगे than properly इसमें use किया है अगला देखते हैं हम rule number 17 क्या है? many nouns are a part of hyphenated or compound adjectives they never come in plural form अब वो nouns जो की hyphenated और compound adjectives का part होते हैं hyphenated means जिनके बीच में ये लगा हुआ होते हैं ठीक है? और वो वाले compound adjectives वो क्या होते है? plural form का part मतलब कि वो कभी भी plural form में नहीं आते हैं तो I delivered a two hours lecture तो यहाँ पे जो two hours hyphenated था तो यहाँ पे ये गलत हो जाता है hours use नहीं करेंगे हमने कहाए कि ये plural form में नहीं आते हैं तो I delivered a two hour lecture this is the correct sentence कोई भी compound adjective है या hyphenated adjective है तो वो plural form में नहीं आएगा He gave me two hundred rupees note तो अभी यहाँ पे जो two hundred rupees adjective है hyphenated यह गलत है क्योंकि हमने यहाँ पे rupees use किया है He gave me two hundred rupees note this is the correct sentence formation clear? hyphenated or compound adjectives का example देख लिया हमने moving to the next rule rule number 18 possessive case comes after all and both and not before them अब जब भी हम possessive case use करेंगे तो उसके बाद all और both ज़रूर लगाएंगे possessive case कौन सा होता है जब हम अपना अधिकार किसी चीज़ पे दिखाते हैं possession दिखाते हैं अपने बारे में बात करें होते हैं या फिर किसी और जैसे yourself, themselves, my, our तो यह पर हम possession दिखा रहे हैं इस case में क्या होगा कि जो possessive case होगा वो हमेशा all और both के बाद में आएगा उनसे पहले नहीं आएगा example my all friends have got selected तो यह गलत है गलत क्यों है यहाँ पे? क्योंकि हमने जो all है वो possessive case के पहले यूज़ कर लिया है जो कि यहाँ पे लिखा है कि not before them पहले यूज़ नहीं करना है पाद में यूज़ करना है इसलिए all my friends have got selected this is the correct sentence formation moving to the next rule rule number 19 if both positive and comparative degree of an adjective are used in a single sentence कि अगर दोनो comparative और positive degree adjective की एक single sentence के अंदर यूज़ की जा रही है तो दोनो as as और so as and comparative degree जो होती है उसे हम than के साथ clear अगर दोनो degrees positive और comparative degree किसी भी adjective की एक single sentence के अंदर यूज़ कर रहे है तो as as so as और comparative degree के साथ हम than use करके उस sentence का formation करेंगे he is as intelligent as if not more than his brother तो यहाँ पर positive degree जब हमने use की तो हमने as और as use किया और जब हमने comparative degree use की तो हमने than use किया जैसे more clear last and final rule देखते हैं हम adjectives का कि if a noun works as an adjective कि अगर कोई noun जो है वो वहाँ पर sentence में adjective की तरह काम कर रहा है it cannot be in plural form वो plural form में हो ही नहीं सकता ध्यान रखिएगा इस चीज़ का कि अगर कोई noun है वो एक adjective की तरह काम कर रहा है तो उसको हम plural form में नहीं लिख सकते हैं अब इसके अंदर हमने बताया था कि जो noun है अगर वो adjective की तरह यूज हो रहा है तो वो plural form में यूज नहीं होगा तो यहाँ पर जो eyes है वो यहाँ पर adjective की तरह यूज हो रही है surgery किस की होने वाली है I की होने वाली है तो इसलिए हम इसे plural form में यूज नहीं करेंगे हम इसे singular form में यूज करेंगे तो हम यहाँ पर लिखेंगे I word ठेक है यह कुछ बहुत ही जादा important और बहुत basic rules थे जो चोटी-चोटी mistakes हम से पूची जाती है हमारे concepts related grammar के exams के अंदर तो अगर adjective से related है तो आप इन rules को follow करके उनको easily detect कर सकते हो fine so अगले वीडियो के अंदर हम कुछ error detection के questions देखेंगे जो के adjectives के rules के basis पे होंगे I hope you liked the video Thank you